Welcome to India e book. India e book লৈ আপোনালোকক স্বাগতম। India Ebook आपके लिए लेके आया है Assam GK 2022-23। इस series पे हम कवर करेंगे Assam के Geography, Assam के Economy और Assam रिलेटेड Polity। उसके बाद हम Assam के हिस्ट्री भी करेंगे আৰু অসমৰ লগত জড়ি থকা Art and Culture বিলাকো আমালোকে এই ক্লাছৰ মাধ্যমত কৰি থাকিম। আৰু যিবিলাক যিবিলাক Miscellaneous টপিক থাকিব সেইবিলাকো আমালোকে কৰি থাকিম। তো এইখন আজিৰ প্ৰথম ক্লাছ। तो आज का ये वाला क्लास जो है फर्स्ट लेक्चर होगा और अभी हम Geography से शुरू करेंगे। तो Geography का पहला जो टॉपिक है, तो Geography के लिए हम लोगों ने कोड दिया है Geography and Economy के लिए जी वन, और इसका पहला टॉपिक है Administration and Demography। तो इसका शुरुआत करते हैं। और ये हमारा Assam GK का किताब जो रिलीज़ होने वाला है कुछ ही दिनों में, इसका Ebook भी मिलेगा आप लोगों को। और इस क्लास में जो मैप यूज़ किया गया है वो हमारा टीम के द्वारा खुद बनाया गया है। यहाँ पे बजाली भी आप देख सकेंगे। और देखिए आप बरपेटा के और बक्सा के बीच में पहले बरपेटा का पार्ट था बजाली, और उधर तामुलपुर भी देखेंगे आप बक्सा का राइट पे उदलगुड़ी और बक्सा के बीच में तामुलपुर। तो पहले हम लोग देखते हैं पूरा जो हमारा ये Geography और Economy है इसके अंदर हम क्या-क्या टॉपिक कवर करेंगे। तो पहले हम देखेंगे जी वन जो पहला क्लास है हमारा, इसमें हम कवर करेंगे Administration and Demography। इसके अंदर रहेगा Assam का मैप, Assam का बाउंड्री स्टेट के साथ, किसी मतलब दूसरे कंट्री के साथ, और अदर की इंफॉर्मेशन रहेगा। उसके बाद हम चर्चा करेंगे Assam का एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन, जो पांच डिवीजन है Assam का, वो उसके बारे में पूरा। उसके बाद हम Assam का डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन सेंसस के ऊपर बेस करके उसका पॉपुलेशन, डेंसिटी, लिटरेसी रेट ये सब भी देखेंगे। उसके बाद हमारा दूसरा चैप्टर जो होगा वो होगा physiography, drainage, soil and climate के ऊपर। अभी फ़िलहाल Assam का फ्लड चल रहा है, पता है आप लोगों को, लगभग पूरा मतलब Barak Brahmaputra is in danger, high alert. तो क्यों ऐसा फ्लड होता है हर बार हमें Assam पे, इसका भी रीज़न हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो ये वाला जी टू, उसके बाद हम करेंगे जी थ्री, जिसमें हम बायोडाइवर्सिटी, जैसे Assam का forest, flora, fauna, plants and animal species, उसके बाद Assam का कुछ वाइल्ड लाइफ स्पीसीज देखेंगे स्पेशल स्पेशल जो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव में आपका इम्पोर्टेंट है, जैसे कि राइनोस, बंगाल टाइगर, उसके बाद Assam का नलगाहुरी, और पिग्मी हॉग कहा जाता है, और क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। उसके बाद हम देखेंगे प्रोटेक्टेड एरियाज, जिसमें national park, wild life sanctuaries, biosphere reserve सब रहेगा। उसके बाद हम इकोनॉमी से शुरू करेंगे, जैसे कि पहले Assam का एग्रीकल्चर, क्या क्या क्रॉप होता है Assam पे। उसके बाद हम मिनरल्स एंड पावर रिसोर्सेज देखेंगे Assam का। फिर हम Assam का इंडस्ट्री रिलेटेड जो इंडस्ट्री ऑपरेशन होता है Assam पे वो सब देखेंगे। उसके बाद हम ट्रांसपोर्ट सेक्टर, जो roadways, railways, airways, waterways and इनके सिग्निफिकेंस भी देखेंगे Assam की इकोनॉमी के ऊपर। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। तो ये वाला जो सेशन नंबर वन है, इसमें सिर्फ हम G one administration and demography को कवर करने वाले हैं, और जो मीडियम ऑफ लैंग्वेज जो होगा वो हिंदी होगा। बीच बीच में जो मतलब असमीज में होगा, जहाँ पे मतलब ज़रूरत पड़ेगा, जैसे कि लोकल लैंग्वेज में क्या कहा जाता है इसको, बंगाली में क्या कहा जाता है, ये असमीज में क्या कहा जाता है, ये मैं यूज़ करता रहूँगा आप लोगों के मतलब सहूलियत के लिए। तो Assam एट ए ग्लेंस पहले एक नज़र पे देख लेते हैं। जो Assam का लोकेशन है वो लेटीट्यूड है twenty three point twenty four point three north and twenty seven point five eight north, और लॉन्गिट्यूड है एटी नाइन पॉइंट फाइव। ये देखिए, ये आप ऐसे समझेंगे, ये वाला जो है इसे हम अक्षांश और द्राविक द्राघिमांश कहते हैं। तो अक्षांश जो है वो है एटी नाइन, अक्षांश जो है वो है ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री, जो रेड वाला है ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री नॉर्थ से लेके twenty seven point five north, यहाँ पे रेड मार्क किया हुआ है, आप लोग देखिए। और जो लॉन्गिट्यूड है उसे हम द्राघिमांश कहते हैं। तो द्राघिमांश है eighty nine point five east and ninety six point one east. तो ये दोनों इम्पोर्टेंट है। Assam का कैपिटल दिसपुर आप लोगों को पता होगा। Assam का टोटल एरिया अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस स्क्वायर किलोमीटर, और एरिया वाइज जो Assam है वो फर्स्ट लार्जेस्ट नहीं है नॉर्थ ईस्ट में, फर्स्ट लार्जेस्ट है अरुणाचल प्रदेश, याद रखिएगा। सेकंड लार्जेस्ट है Assam area wise north east पे, और एरिया वाइज भारत के अंदर Assam का स्थान है सत्रहवा, सेवनटीन। और पॉपुलेशन Assam का है तीन करोड़ बारह लाख पाँच हज़ार पाँच सौ छिहत्तर अकॉर्डिंग टू two thousand eleven census. इस क्लास में हम वही टू थाउजेंड इलेवन सेंसस ही यूज़ करेंगे। और पॉपुलेशन वाइज Assam का पोजीशन है फोर्टीन्थ। Assam में ऑफिशियल लैंग्वेज देखिए, दो लैंग्वेज यूज़ होता है, मतलब Assam में तो पूरा Assam में असमीज ही यूज़ होता है, और बंगाली स्पेशली बराक बराक वैली रीजन जो है Assam का वहाँ पे यूज़ होता है। तो अगला जो है हमारा प्यारा भारत, और आप लोग लोकेट कीजिए कहाँ पे है Assam, नॉर्थ ईस्ट कहाँ पे है, ये देखिए इधर। और तो आप तो ऐसे ही पहचान जाएंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है यहाँ पे, मैं इस क्लोज करता हूँ। ये देखिए Assam, Assam का, Assam कोई समंदर से कनेक्ट है क्या? देखिए Assam का मैप, Assam कोई समुंदर से कनेक्ट नहीं है। यहाँ पे मेघालय है, ये देखिए Assam कोई मतलब यह इधर करीमगंज तक ये वाला, ये आप पकड़ लीजिए Assam है, Assam पकड़ लीजिए ये वाला Assam है। Assam कोई समुंदर से कनेक्ट नहीं होता है, होता है क्या? नहीं होता है। बांग्लादेश के साथ सीमा है, इधर है, इधर है, इधर, इधर जो मैंने बनाया है ये यहाँ तक है, धुबड़ी तक। बांग्लादेश के साथ यहाँ पे भी कनेक्ट होता है, धुबड़ी और साउल, साउथ सालमारा, और इधर करीमगंज और कछाड़ के साथ कनेक्ट होता है बांग्लादेश। लेकिन जो बे ऑफ बंगाल है उससे बॉर्डर नहीं है। नॉर्थ ईस्ट का किसी भी स्टेट का मतलब नहीं, समुंदर नहीं पाता है, मिजोरम भी नहीं पाता है क्योंकि बीच में बांग्लादेश आ जाता है। देखिए आप इमेज में। और एक बात, Assam को मतलब यहाँ जो नॉर्थ ईस्ट है, इस नॉर्थ ईस्ट को पहले सेवन सिस्टर कहा जाता है, अभी भी कहा जाता है, लेकिन अभी यहाँ पे सिक्किम भी ऐड हुआ है। ये देखिए आप सिक्किम का मैप, ये देखिए मैं ड्रॉ करता हूँ, ये देखिए सिक्किम, सिक्किम मतलब नॉर्थ ईस्ट का पार्ट है अभी, लेकिन नॉर्थ ईस्ट से कनेक्ट नहीं है। बीच में ये देखिए बंगाल का टुकड़ा है, इस टुकड़ा को हम चिकन नेक कहते हैं। और ये वाला पर्सन यहाँ तक Assam से पहले यहाँ तक धुबड़ी तक मतलब बंगाल है, धुबड़ी के पास धुबड़ी और कोकराझार यहाँ पे है Assam का, यहाँ, यहाँ तक बंगाल है। और सिक्किम देखिए कहाँ पे है, नॉर्थ ईस्टर्न किसी भी मतलब स्टेट के साथ सिक्किम का मतलब रोडवे कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। बस Assam कोई समुंदर नहीं पाता है और सिक्किम बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बात, सिक्किम के लिए हमारा पड़ोसी स्टेट है और स-, हमारा सेवन सिस्टर मतलब एट सिस्टर के पार्ट है, इसलिए तो देखिए आप सिक्किम मतलब तीन कंट्रीज के साथ उसका सीमा लगता है, नेपाल, भूटान और चाइना के साथ। तो अब हम बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। अभी देखेंगे हम अच्छे तरीके से Assam का बाउंड्री। तो Assam का जो बाउंड्री है, पहले हम लोग देख लेते हैं international border Assam का किस दोनों देश के साथ है। दो देश के ही साथ है, एक है भूटान और एक है आपका बांग्लादेश। ये देखिए इधर है भूटान, इधर है आपका भूटान और यहाँ पे है आपका बांग्लादेश। तो बांग्लादेश यहाँ तक है। तो फिर हम अच्छे से देखेंगे, यह मतलब जानना बहुत इंपॉर्टेंट है जियोग्राफी के पर्सपेक्टिव में, पूछ देता है मतलब सीमा कहाँ से लगता है Assam का सीमा। तो ये देखिए भूटान और बांग्लादेश। और एक बात याद रखिए, Assam का बॉर्डर चाइना और म्यांमार के साथ नहीं है, Assam का बॉर्डर नहीं है, नहीं। तो अरुणाचल प्रदेश का बॉर्डर है चाइना के साथ, ऊपर देखिए आप नॉर्थ पे।
और नीचे आप म्यांमार जो है उसका बॉर्डर है आपका मिजोरम के साथ, मणिपुर के साथ, उसके बाद नागालैंड के साथ। अब इस मैप में छोटा हो जाएगा, आप लोग नहीं देख रहे हैं शायद। ये देखिए मैं दिखाऊंगा, यहाँ पे है, यहाँ पे है आपका म्यांमार। म्यांमार का बॉर्डर पूरा बहुत सारे स्टेट के साथ लगता है, लेकिन Assam के साथ नहीं लगता है। वही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। तो Assam का नौ डिस्ट्रिक्ट के साथ मतलब बॉर्डर लगता है। पहले आठ डिस्ट्रिक्ट था, अभी मतलब बक्सा का दो पार्ट हो गया है। बक्सा मतलब तामुलपुर निकल गया है, इसलिए अभी फ़िलहाल पांच डिस्ट्रिक्ट उधर, पांच डिस्ट्रिक्ट के साथ भूटान के साथ, ये देखिए भूटान के साथ पांच डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर लगता है। बक्सा, तामुलपुर, पहले ये दोनों एक ही साथ था, उसके बाद चिरांग, कोकराझार, उदालगुड़ी। आप लोग मैप पे ढूंढने का कोशिश कीजिए। ये देखिए आप यहाँ पे है कोकराझार, यहाँ पे है चिरांग, यहाँ पे है आपका बक्सा, और इधर बीच में आ नया जो हुआ है तामुलपुर, और इधर है उदालगुड़ी। ठीक है, तो अगला जो है बांग्लादेश के साथ बॉर्डर, बांग्लादेश के साथ चार डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर लगता है, करीमगंज, काछाड़, धुबड़ी एंड साउथ सालमारा। मैं दिखाऊंगा आपको बड़ा मैप पे। इंटरस्टेट जो बॉर्डर है वो सेवन स्टेट के साथ लगता है। सेवन स्टेट कौन कौन सा है? मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा। मैंने इस जो क्रम में लिखा है ये आपके सहूलियत के लिए लिखा है। मेघालय के साथ सबसे बड़ा बॉर्डर है Assam का, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद नागालैंड, उसके बाद मणिपुर, उसके बाद वेस्ट बंगाल, और सबसे छोटा बॉर्डर है त्रिपुरा के साथ Assam का, वो भी सिर्फ एक ही डिस्ट्रिक्ट का, सिर्फ करीमगंज डिस्ट्रिक्ट का। और 24 डिस्ट्रिक्ट्स शेयर्स इंटरस्टेट बाउंड्रीज, मतलब Assam का 24 डिस्ट्रिक्ट ऐसे है वो मतलब बॉर्डर है किसी स्टेट के साथ। और Assam में नौ डिस्ट्रिक्ट ऐसे है जिनका बॉर्डर है international_border है। तो अगला जो है इस मैप में हम क्लियरली देखेंगे। ये देखिए बांग्लादेश और भूटान मैंने आपके लिए बनाया है, आप इजीली देख पाएंगे इस मैप में कौन-कौन सा मतलब देश के साथ कनेक्टेड है। ये देखिए Assam का international_border जो है वो टोटल लेंथ है 533.3 किलोमीटर, जिसमें से मतलब पहले हम लोग देखते हैं Assam और बांग्लादेश का बॉर्डर जो है, Assam और बांग्लादेश का बीच में है 267.5 किलोमीटर, यही Assam और बांग्लादेश का बड़ा बॉर्डर है। तो यहाँ पे मैंने पहले करीमगंज और बांग्लादेश, तो करीमगंज और बांग्लादेश का बीच एक्चुअली लगभग 92 किलोमीटर है। मैंने मतलब बहुत सारे जर्नल से निकाला है ये वाला टॉपिक। एक्चुअली गवर्नमेंट साइट जो है Assam का, उस गवर्नमेंट साइट में 3 किलोमीटर दिया हुआ है, जो मतलब पॉसिबल नहीं है। तो 3 किलोमीटर एक्चुअली क्या हुआ है, 3 किलोमीटर लग, मुझे लगता है कि फेंसिंग नहीं हुआ है इसलिए 3 किलोमीटर दे दिया है गवर्नमेंट डाटा। तो Assam का जो गवर्नमेंट साइट है उसमें मतलब उसके डाटा के ऊपर आप आप जाएंगे तो मतलब कन्फ्यूजन होगा। तो मैं इसलिए सभी को ऐसे ही एक्चुअल जो है डिस्टेंस करीमगंज और बांग्लादेश का वो 92 किलोमीटर ही है।
और उसके बाद है कछाड़ और बांग्लादेश का जो 70 किलोमीटर है। फिर है धुबड़ी और बांग्लादेश का 90 किलोमीटर। फिर साउथ सालमारा के और सालमारा के साथ है बांग्लादेश का डिस्टेंस जो एरिया लगता है बॉर्डर वो है 63 किलोमीटर। फिर है Assam और भूटान का, तो Assam और भूटान का है 265.8 किलोमीटर, जिसमें बक्सा और तामुलपुर के साथ बॉर्डर है 90 किलोमीटर। दोनों एक साथ मैंने डाल दिया है। ऐसे ही गवर्नमेंट वेबसाइट में, गवर्नमेंट जो वेबसाइट है वहाँ पे मैंने देखा है कि मतलब तामुलपुर उन लोगों ने अभी तक ऐड नहीं किया, तो वहाँ पे 90 किलोमीटर लिखा हुआ है बक्सा भूटान का। उसके बाद है चिरांग और भूटान 70 किलोमीटर, कोकराझार और भूटान 40 किलोमीटर, उदालगुड़ी और भूटान 80 किलोमीटर। तो आप लोग यहाँ पे देखिए मैप पे, ये देखिए बांग्लादेश का जो मैप है, बांग्लादेश में फिर से देखिए ये बांग्लादेश के साथ इधर नीचे से दो, नीचे से करीमगंज और कछाड़ हैलाकांदी का कनेक्शन नहीं है, और ऊपर पे दो, ऊपर पे जो है वो है धुबड़ी और साउथ सालमारा, ग्रीन कलर का है साउथ सालमारा और ऑरेंज कलर का है आपका धुबड़ी, ठीक है। और अभी हम देखते हैं भूटान, भूटान के साथ आप देखिए ऊपर भूटान, भूटान के साथ पहला आपका बॉर्डर जो है वो है कोकराझार के साथ, कोकराझार के साथ पहला बॉर्डर है कोकराझार, उसके बाद बाक्सा, चिरांग, कोकराझार, चिरांग, उसके बाद बाक्सा, उसके बाद उदालगुड़ी और तामुलपुर। तामुलपुर जो बाक्सा से ही निकला है, ये देखिए, ठीक है। तो अभी बढ़ते हैं, हम अभी देखेंगे जो स्टेट बॉर्डर है, मतलब स्टेट के साथ बॉर्डर है Assam का किस किस डिस्ट्रिक्ट का। पहले हम लोगों ने कर लिया है कि Assam और मेघालय का सबसे लॉन्गेस्ट है 884.9 किलोमीटर है Assam और मेघालय का। उसके बाद है Assam और अरुणाचल प्रदेश का, इसमें है 804.1 किलोमीटर। और Assam और नागालैंड का तीसरा है 512.1 किलोमीटर। फिर है Assam और मणिपुर का 204 किलोमीटर लगभग। फिर है Assam एंड मिजोरम का 164.6 किलोमीटर। फिर है Assam एंड वेस्ट बंगाल का 127 किलोमीटर। फिर है Assam और त्रिपुरा का जो शॉर्टेस्ट है बॉर्डर सिर्फ 46.3 किलोमीटर, और इसका जो टोटल आता है वो आता है 2743.1 किलोमीटर, लेकिन जो गवर्नमेंट वेबसाइट में दिया हुआ है 2741.3 किलोमीटर। पता नहीं क्या करते हैं वो लोग, अपडेट भी नहीं करते हैं। 24 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ Assam है इंटर स्टेट बॉर्डर्स, 24 डिस्ट्रिक्ट के साथ मतलब इंटर स्टेट जो बॉर्डर है, एक एक करके देखेंगे कौन कौन सा मतलब स्टेट के साथ किस डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर है। जैसे पहले मेघालय जो हमारा सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट बॉर्डर है, लॉन्गेस्ट बॉर्डर 884 किलोमीटर। इसमें मतलब गवर्नमेंट साइट में मैंने धुबड़ी का नाम भी देखा, लेकिन धुबड़ी के साथ तो मैप में नहीं लगता है बॉर्डर है। अगर कोई मतलब धुबड़ी का स्टूडेंट्स है आप बताइएगा मेघालय के साथ धुबड़ी का बॉर्डर है क्या, कमेंट में आप बताइएगा। उसके बाद साउथ सालमारा, साउथ सालमारा के साथ बॉर्डर लगता है। फिर है ये देखिए ये वाला मैप आप क्लियरली देखिए, इसमें पहला धुबड़ी के साथ है क्या बॉर्डर, इस साइड से आप अपना इस साइड से साउथ सालमारा के साइड से आप शुरू कीजिए, यहाँ से शुरू कीजिए। धुबड़ी के साथ कोई बॉर्डर है क्या, धुबड़ी के साथ कोई बॉर्डर, आप बड़ा मैप में भी आप देख लीजिए, धुबड़ी के साथ बॉर्डर नहीं है। पहले साउथ सालमारा के साथ है, फिर ग्वालपाड़ा के साथ है, फिर आपके कामरूप, उसके बाद कामरूप मेट्रो, उसके बाद आपका मोरीगांव के साथ छोटा सा बॉर्डर है, फिर वेस्ट कार्बी आंगलोंग जिसका हेडक्वार्टर हमरेन है, उसके बाद डिमा हसाओ से है, फिर मेघालय का बॉर्डर है कछाड़ के साथ, हैलाकांदी और करीमगंज के साथ मेघालय का कोई बॉर्डर नहीं है, ठीक है। तो अगला जो है स्टेट, अगला स्टेट बॉर्डर जो है वो है अरुणाचल प्रदेश के साथ 804 किलोमीटर जो था। इसमें उदालगुड़ी, सोनितपुर, हम लोग एक एक करके देखेंगे। देखिए उदालगुड़ी, आप यहाँ पे मैप पे देखिए, ये देखिए उदालगुड़ी के साथ बॉर्डर है। उसके बाद सोनितपुर जिसका हेडक्वार्टर तेजपुर है, उसके बाद विश्वनाथ चारियाली जिसका हेडक्वार्टर विश्वनाथ चारियाली है, फिर लखीमपुर जिसका हेडक्वार्टर नॉर्थ लखीमपुर है, फिर है धेमाजी, धेमाजी के बाद है तिनसुकिया, उसके बाद है आप चराईदेव, अप टू चराईदेव तक बॉर्डर है अरुणाचल प्रदेश के साथ। फिर नागालैंड शुरू हो जाता है यहाँ से, आप देखिए। फिर नागालैंड के साथ, नागालैंड के साथ भी आप इजीली चराईदेव से शुरू कीजिए। ये देखिए चराईदेव दोनों अरुणाचल प्रदेश के साथ भी है और नागालैंड के साथ भी है। इधर है अरुणाचल प्रदेश के साथ चराईदेव, उसके बाद शिवसागर, उसके बाद जोरहाट, उसके बाद आप गोलाघाट, उसके बाद ईस्ट कार्बी आंगलोंग जिसका हेडक्वार्टर डिफू है, उसके बाद डिमा हसाओ का भी एक पार्ट है इधर। ये देखिए नागालैंड हो गया हमारा नागालैंड कंप्लीट, ठीक है। मैप पे सा मैप मैंने क्यों डाला, अगर मैप से मतलब आपने देख लिया कहाँ पे कौन सा जगह है तो आप लोग इजीली याद कर पाएंगे। मतलब एटलास निकालिए और एटलास से खुद कीजिए, बहुत अच्छा रहता है। अगर जियोग्राफी को जानना है तो पूरा मैप, अगर मैप आंखों के सामने आना चाहिए आपका, ठीक है, तभी एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन आ जाए आप लोग इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो फिर देखते हैं चार नंबर जो है हमारा स्टेट बॉर्डर मणिपुर, मणिपुर के साथ कछाड़ और डिमा हसाओ का बॉर्डर है। ये देखिए कछाड़ का, कछाड़ का मैप, ये देखिए इधर है कछाड़ और इधर है मणिपुर, इधर है आप हमारा, सॉरी ये देखिए मणिपुर, रुकिए, ये देखिए मणिपुर, मणिपुर के साथ ये देखिए डिमा हसाओ, और इधर देखिए कछाड़ का बॉर्डर है, उधर मिजोरम, हाइलाकांदी और करीमगंज के साथ बॉर्डर नहीं है, सिर्फ दो ही बॉर्डर है। फिर हम देखते हैं मिजोरम वाला, और उसके बाद देखेंगे हम वेस्ट बंगाल वाला। देखिए यहाँ पे वेस्ट बंगाल वाला एक साथ, तो मिजोरम के साथ, मिजोरम के साथ ये देखिए कौन सा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, कछाड़ का है बॉर्डर, हाइलाकांदी का है, करीमगंज का भी थोड़ा सा बॉर्डर है, ठीक है। सबसे छोटा वाला यही बॉर्डर है मिजोरम और करीमगंज के बीच। उसके बाद हम देखेंगे वेस्ट बंगाल, इस मैप पे आइए, वेस्ट बंगाल के साथ ये देखिए कोकराझार का बॉर्डर है और धुबड़ी का बॉर्डर है। उसके बाद आप त्रिपुरा, त्रिपुरा के साथ सिर्फ एक ही बॉर्डर है, इस मैप पे आप देखिए त्रिपुरा के साथ यही एक ही बॉर्डर है करीमगंज के साथ, ठीक है। आशा करता हूँ याद रहेगा आप लोगों को। तो बढ़ते हैं अगली स्लाइड की तरफ। कुछ इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स है बॉर्डर को लेके, जैसे कि तिनसुकिया, तो तिनसुकिया मैप पे कहाँ पे है आप लोगों को पता होना चाहिए। अरुणाचल प्रदेश चारों तरफ ये तिनसुकिया का पकड़ लीजिए, चारों नहीं तीनों तरफ। तो तिनसुकिया के साथ अरुणाचल प्रदेश का सबसे बड़ा बॉर्डर है। यहाँ पे आप इस मैप पे देखने की कोशिश कीजिए, देखिए यहाँ पे है आपका पूरा सबसे बड़ा बॉर्डर 282 किलोमीटर लॉन्ग। उसके बाद है करीमगंज मिजोरम का, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया करीमगंज और मिजोरम का सबसे छोटा 12 किलोमीटर। फिर डिमा हसाओ वाला भी इंपॉर्टेंट है, डिमा हसाओ का बॉर्डर 3 स्टेट के साथ लगता है। उसके बाद कछाड़ भी इंपॉर्टेंट है बॉर्डर के मामले में। तो ये देखिए डिमा हसाओ, तो डिमा हसाओ ये देखिए आपका इधर मेघालय, इधर डिमा हसाओ के साथ नागालैंड, इधर आपका डिमा हसाओ के साथ मणिपुर, ठीक है। फिर हम अभी कछाड़ देखते हैं, कछाड़ के साथ ये देखिए मेघालय, ये देखिए कछाड़ के साथ ये वाला कछाड़ है, कछाड़ के साथ मेघालय, फिर कछाड़ के साथ इधर मणिपुर, फिर कछाड़ के साथ इधर मिजोरम। तो तीन मतलब क्या हुआ, स्टेट हो गए। फिर एक कंट्री भी है इधर देखिए बांग्लादेश के साथ यहाँ पे बॉर्डर है कछाड़ का, ठीक है। तो कछाड़ वाला भी इम्पोर्टेंट है। तो अगले स्लाइड पे बढ़ते हैं। अगला हम कुछ लेजिस्लेटिव इंफॉर्मेशन देख लेते हैं Assam के बारे में, जो कितना विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली, जो एमएलए लोगों का असेंबली होता है, इसे हम मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं, काउंसिल लेजिस्लेटिव असेंबली। जो स्टेट का मतलब जो लोकसभा जैसा होता है, पार्लियामेंट कहते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर। तो Assam में कितना लेजिस्लेटिव कॉन्स्टिट्यूएंसी से 126, और रिजर्व सीट है इनमें से शेड्यूल कास्ट के लिए एट और शेड्यूल ट्राइब के लिए सोलह। उसके बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल, मतलब पहला वाला जो था वो विधान सभा था, दूसरा वाला है विधान परिषद। लेजिस्लेटिव काउंसिल Assam में नहीं है, सिर्फ भारत का सिक्स स्टेट्स में, छह राज्यों में लेजिस्लेटिव काउंसिल है और इन छह राज्यों को बाइकैमरल कहा जाता है। और Assam एक यूनिकैमरल स्टेट है जिसमें सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली होता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल Assam पे नहीं होता है। तो हम लोग देख लेते हैं एक बार छह राज्य कौन कौन सा है जिसमें लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होता है। ये देखिए आप बॉर्डर मैप में सीखिए, ज्योग्राफी का क्लास कर रहे हैं हम, मैप में इजी होगा। पास पास होता है उत्तर प्रदेश और बिहार दोनों एक साथ पड़ोसी। उसके बाद हम देखेंगे उधर नीचे से महाराष्ट्र और कर्नाटका दोनों का बॉर्डर एक साथ है। फिर हम देखते हैं आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश से जो अलग होके तेलंगाना निकला है। इन छह स्टेट का लेजिस्लेटिव काउंसिल है। उसके बाद हम देखेंगे लोकसभा का सीट कितना है Assam में, चौदह सीट है टोटल लोकसभा का। और सीटों का जो क्रम है वो ऐसे होता है Assam का। करीमगंज जो एससी सीट है, उसके बाद सिलचर ऑटोनोमस जो डिस्ट्रिक्ट है वो एसटी सीट है, एसटी मतलब शेड्यूल ट्राइब। उसके बाद धुबड़ी, कोकराझार ये दोनों सीट भी एससी सीट है। फिर बोरपेटा, गुवाहाटी, मंगलदोई, तेजपुर, नौगांव, कालियाबोर, जोरहाट, डिब्रूगढ़, लखीमपुर, ये सब अदर सीट से लोकसभा के। मतलब Assam में टोटल स्टेट है अभी थर्टी फाइव, तामुलपुर और बजाली को लेके, लेकिन जो लोकसभा का सीट है हर मतलब स्टेट को नहीं है, मतलब हर डिस्ट्रिक्ट को एक एक नहीं है। जैसे कि पकड़िए जो करीमगंज वाला जो एससी वाला सीट है वो एक्चुअली करीमगंज और हैलाकांदी मिला के है, दोनों का एक ही है, ठीक है। उसके बाद हम राज्यसभा, राज्यसभा जो अपर हाउस कहा जाता है, राज्यसभा का सीट है Assam में से सात लोग जाते हैं राज्यसभा में। दे आर आर इलेक्टेड, इन लोगों को मतलब एमएलए लोग चुन के भेजते हैं। फिर total number of autonomous council, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ऑटोनोमस काउंसिल होता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का शेड्यूल सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन में देखिए दो इंपॉर्टेंट मतलब जो हमारा ट्राइबल्स लोग है, ट्राइब शेड्यूल्ड लोग कहते हैं इसको, तो शेड्यूल एरिया को लेके दो मतलब दो शेड्यूल है। तो जैसे fifth schedule and six schedule, तो फिफ्थ शेड्यूल मतलब शेड्यूल एरियाज को कवर करता है और सिक्स शेड्यूल जो है अदर शेड्यूल एरियाज को कवर करता है, जिसके अकॉर्डिंग मतलब पूरा टेन ऑटोनोमस काउंसिल से पूरा इंडिया पे, और इन दसों में से दस मतलब मतलब पूरा नॉर्थ ईस्ट में ही है, जिनमें से Assam का तीन है। ये देखिए मैं पूरा लिस्ट आप लोगों के लिए, लिए लाया हूँ, ये लक्ष्मीकांत से कॉपी किया है। ये देखिए नीचे छोटा छोटा हो गया है। Assam में तीन है, नॉर्थ कछाड़ हिल डिस्ट्रिक्ट पता होगा आप लोगों को, उसके बाद है कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद Bodoland territorial areas district. Assam के अलावा बाकी जो शेड्यूल सिक्स वाला जो ऑटोनोमस काउंसिल है वो मेघालय पे है तीन, जैसे इजीली याद रख पाएंगे, खासी, जयंतिया एंड गारो, तीनों हिल के नाम पे है। फिर है आपका त्रिपुरा, त्रिपुरा में एक ही है त्रिपुरा ट्राइबल एरिया डिस्ट्रिक्ट। फिर मिजोरम पे है तीन, the Chakma district, the Mara district, the Lai district. ठीक है, तो टोटल मतलब इंडिया पे सिक्स शेड्यूल के अंडर पे दस ऑटोनोमस काउंसिल है, जिनमें से Assam में तीन ऑटोनोमस काउंसिल है। ठीक है, Assam में तीन ऑटोनोमस काउंसिल। तो और एक बात इंपॉर्टेंट, Assam का जो स्टेट एक्ट है उस एक्ट के द्वारा Assam में छः ऑटोनोमस काउंसिल है। Total number of autonomous councils under state act is six. फिर Assam में total number of development council है थर्टी थ्री। अभी ये पुराना डाटा है, अभी थर्टी फाइव डिस्ट्रिक्ट हो गया है, तो आशा करता हूँ अभी तो कोई अपडेट नहीं आया इसके बारे में, तो अभी आप लोग थर्टी थ्री यूज़ कीजिएगा। तो ये वाला जो सिक्स जो Assam स्टेट का एक्ट के साथ जो काउंसिल है ऑटोनोमस काउंसिल, इन छः वालों को हम लोग एक एक बार देख लेते हैं। ये देखिए क्या क्या है। पहला है राभा हासोंग ऑटोनोमस काउंसिल, फिर है मिसिंग ऑटोनोमस काउंसिल, फिर है तिवा ऑटोनोमस काउंसिल, फिर है देवरी ऑटोनोमस काउंसिल, फिर तेंगाल कछारी ऑटोनोमस काउंसिल, फिर सोनोवाल कछारी ऑटोनोमस काउंसिल। ये छह जो है ये autonomous council under state act है। यहाँ पे स्टेट मतलब Assam का स्टेट एक्ट जो है इनके अंदर। और सिक्स शेड्यूल जो है हमारा भारतीय संविधान का, उसने कितना दिया है, तीन ऑटोनोमस काउंसिल। क्या क्या है Assam का तीस, तीन autonomous council, north Cachar hills district, उसके बाद कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट, फिर बोडोलैंड टेरिटोरियल एरियाज डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, इसको मतलब मैंने एक साथ डाला है आप लोगों के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी एग्जाम में पूछता है सिक्स शेड्यूल वाला, आप लोग छः लिख के आते हैं, कभी वो स्टेट एक्ट वाला पूछता है, आप लोग तीन लिख के आते हैं, इसलिए मैंने दोनों को एक साथ डाल दिया। अब इसे याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला विषय अभी हम देखेंगे Assam का जो डिवीजन है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन। तो एक्चुअली पहले जो Assam में पूरा जो स्टेट है Assam, उसको पांच डिवीजन में डिवाइड किया हुआ है, और हर डिवीजन का जो हेड है उनको एक कमिश्नर कहा जाता है, वो भी आईएएस है।
मतलब आई ए एस रैंकिंग होते हैं। उसके बाद Assam में अभी फ़िलहाल 35 डिस्ट्रिक्ट है और हर डिस्ट्रिक्ट का जो हेड होता है उनको डेप्यूटी कमिश्नर कहा जाता है। फिर sub division, sub division total अस्सी होता है और सब डिवीजन का हेड जो होता है सब डिविजनल ऑफिसर एसडीओ कहा जाता है इनको। फिर रेवेन्यू सर्कल है Assam पे 184, जो रेवेन्यू सर्कल का हेड जो होते हैं उनको सर्कल ऑफिसर या एसडीसी कहा जाता है। फिर Assam में डेवलपमेंट ब्लॉक्स जो है, तो डेवलपमेंट ब्लॉक्स है टोटल 219, जिसको ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बीडीओ चलाते हैं। उसके बाद Assam में टाउन है 214। यहाँ पे और एक इम्पोर्टेंट बात है, Assam में जो टाउन है, एक्चुअली टाउन में तो अलग सा मतलब पंचायत जीपी इलेक्शन नहीं होता है, गाँव पंचायत इलेक्शन नहीं होता है। Assam में क्या होता है, मतलब जो टाउन है वहाँ पे क्या होता है इलेक्शन, आपका म्यूनसिपैलिटी इलेक्शन होता है। तो म्यूनसिपैलिटी का इलेक्शन में म्यूनसिपैलिटी बोर्ड रहता है, तो और जो मतलब सिटी रहते हैं म्यूनसिपैलिटी कॉरपोरेशन होता है। जैसे Assam में सिर्फ एक ही है म्यूनसिपैलिटी कॉरपोरेशन गुवाहाटी, और प्रपोजल है डिब्रूगढ़ का और शायद सिलचर का, और अदर्स जो है सभी मतलब टाउन कमेटी है या म्यूनसिपैलिटी बोर्ड कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा टाउन कमेटी। देखिए आप लोगों को, आप अगर किसी भी टाउन से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे मतलब कॉरपोरेशन गुवाहाटी के अलावा मतलब वहाँ पे म्यूनसिपैलिटी कॉरपोरेशन नहीं बनाया जाता है, वहाँ पे बनाया जाएगा वही म्यूनसिपैलिटी बोर्ड बोलेंगे या वही बोर्ड बोलेंगे या टाउन कमेटी बोलेंगे। ठीक है, और सेंसस टाउन है Assam में 126 और विलेजेस है छब्बीस हज़ार तीन सौ पचानबे, twenty six thousand three ninety five. ये देखिए हमारा गवर्नर प्रोफेसर जगदीश मुखी और honourable chief minister of Assam doctor Himanta Biswa Sarma ji. तो अगला जो है टॉपिक, अभी जो डिवीजन हम लोगों ने देखा पाँच डिवीजन, इनके बारे में ये देखिए हरा कलरफुल मैप आप लोगों के लिए, तो याद रख पाएँगे। पहले एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन पाँच डिवीजन है। पहले हम देखते हैं नॉर्थ Assam जिसका हेडक्वार्टर तेजपुर है। तो नॉर्थ वाला जो है कहाँ पे होगा, आप लोग मैप पे लोकेट कीजिए। ये है आपका नॉर्थ, एन में लिख देता हूँ, ये है नॉर्थ, ये है आपका लोअर वाला होगा, ये, ये अपर वाला होगा, ये आपका मिडिल और हिल वाला जो होगा एच आई हिल, और इसको हम स्पेशली वही बोराक वैली कहते हैं। ठीक है, बी लिख दिया, याद रहेगा। फिर नॉर्थ Assam, नॉर्थ Assam के अंदर चार डिस्ट्रिक्ट आता है, उदालगुड़ी, दरंग, सोनितपुर, विश्वनाथ। फिर लोअर Assam, लोअर Assam का हेडक्वार्टर है गुवाहाटी पे।
तो इसमें बहुत सारा डिस्ट्रिक्ट आता है, थर्टीन डिस्ट्रिक्ट से धुबड़ी, कोकराझार, बोंगाईगांव, ग्वालपाड़ा, बाक्सा, फिर तामुलपुर, चिरांग, बरपेटा, बाजाली, ये दोनों ऐड हुआ है नया नया, इसलिए बोल्ड किया हुआ है। फिर Nalbari, Kamrup rural, Kamrup metro, south Salmara Mankachar. उसके बाद जो हिल्स एंड सेंट्रल Assam है, जो डिमा हसाओ वाला, उसके अंदर डिमा हसाओ, ईस्ट कार्बी आंगलोंग, वेस्ट कार्बी आंगलोंग, नोआगांव, मोरीगांव, होजाई, छह डिस्ट्रिक्ट है इस डिवीजन में। फिर है अपर Assam वाला डिवीजन, इसका हेडक्वार्टर है जोरहाट। इसमें लखीमपुर, डिब्रूगढ़, धेमाजी, तिनसुकिया, शिवसागर, चराईदेव, जोरहाट, माजुली, गोलाघाट, नौ डिस्ट्रिक्ट है अपर Assam में। फिर है बोराक वैली, इसका हेडक्वार्टर है सिलचर पे, यहाँ पे सिर्फ तीन डिस्ट्रिक्ट है, काछाड़, हल्लाकांदी और करीमगंज, ठीक है। फिर अभी हम लोग ये देखिए जो पूरा जो डिस्ट्रिक्ट का जो लिस्ट है वो देखेंगे एक एक करके, किसका हेडक्वार्टर क्या क्या है। पहले हम देखते हैं, ये देखिए आप यहाँ पे करीमगंज के लेफ्ट पे जो मैप है, मैप का लेफ्ट में जाइए, लेफ्ट में साथ ही साथ बीस जो लिखा हुआ है उनका हेडक्वार्टर साथ में लिखा हुआ है। जैसे कि पहले करीमगंज, करीमगंज का हेडक्वार्टर करीमगंज है, मैप पे लोकेट कीजिए करीमगंज कहाँ पे है, ऑरेंज कलर वाला नीचे पे है। फिर हैलाकांदी, हैलाकांदी का हेडक्वार्टर भी हैलाकांदी है। फिर काछाड़, काछाड़ का हेडक्वार्टर है सिलचर। फिर डिमा हसाओ, डिमा हसाओ का हेडक्वार्टर है हाफलोंग। फिर वेस्ट कार्बी आंगलोंग का हेडक्वार्टर है हमरेन, होजाई का हेडक्वार्टर है होजाई। ईस्ट कार्बी आंगलोंग का हेडक्वार्टर है डिफू। गोलाघाट का हेडक्वार्टर गोलाघाट, जोरहाट का हेडक्वार्टर जोरहाट, शिवसागर, शिवसागर का शिवसागर, फिर चराईदेव का सोनारी, डिब्रूगढ़ का डिब्रूगढ़, तिनसुकिया का तिनसुकिया, धेमाजी का हेडक्वार्टर धेमाजी, लखीमपुर का हेडक्वार्टर नॉर्थ लखीमपुर, माजुली का गारमूर, विश्वनाथ का विश्वनाथ चारियाली, सोनितपुर का तेजपुर, फिर नौगांव का नौगांव, मोरीगांव का मोरीगांव। फिर देखिए आप कामरूप मेट्रो जो है उसका हेडक्वार्टर है गुवाहाटी, दौरंग का हेडक्वार्टर है मंगलदोई, उदालगुड़ी का है उदालगुड़ी, बाक्सा का हेडक्वार्टर है मुसलपुर, कामरूप रूरल या सिर्फ कामरूप जो है उसका हेडक्वार्टर है आमीनगांव। उसके बाद नलबाड़ी का हेडक्वार्टर नलबाड़ी, फिर बोरपेटा का भी हेडक्वार्टर बोरपेटा है। ग्वालपाड़ा का हेडक्वार्टर ग्वालपाड़ा, बोंगाईगांव का हेडक्वार्टर बोंगाईगांव।
उसके बाद चिरांग का हेडक्वार्टर है काजलगांव, कोकराझार का हेडक्वार्टर है कोकराझार, धुबड़ी का हेडक्वार्टर धुबड़ी, साउथ शालमारा मानकाचार का हेडक्वार्टर है हाथसिंगीमारी। और नया जो डिस्ट्रिक्ट हुआ है थर्टी फोर्थ नंबर बाजाली, उसका हेडक्वार्टर है पाठशाला, तामुलपुर, तामुलपुर का तामुलपुर, ठीक है। तो याद रहेगा आप लोगों को। और मैप में लोकेट कीजिएगा कहाँ पे कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। ये देखिए इस मैप में हम लोगों ने खुद बाजाली डाला है यहाँ पे, ये देखिए बाजाली है यार, इधर तामुलपुर है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए साउथ सालमारा, साउथ सालमारा, यहाँ पे धुबड़ी, यहाँ पे कोकराझार, चिरांग, ये देखिए बाक्सा, बाक्सा का पार्ट इसमें, और तामुलपुर डाला है हम लोगों ने। फिर सोनितपुर, चराईदेव, आप लोग तो सब इधर जो सबसे बड़ा बॉर्डर जो इसके साथ है अरुणाचल प्रदेश के साथ, तो ठीक है। तो इस मैप को देखिएगा और इस मैप को स्क्रीनशॉट लीजिएगा और सेव करके रखिएगा, बहुत काम का मैप होगा। अगला जो है हम लोग देखेंगे अभी डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन सेंसस के ऊपर बेस करके, जैसे पॉपुलेशन, डेंसिटी, लिटरेसी, उनके ऊपर। तो पहले टोटल पॉपुलेशन हम लोग जानते हैं तीन करोड़ बारह लाख पाँच हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है Assam का पॉपुलेशन। और पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो है सेवनटीन पॉइंट वन परसेंट, जो कि दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह तक जो ग्रोथ हुआ है उसके हिसाब से है। पॉपुलेशन डेंसिटी है Assam का पर स्क्वायर किलोमीटर 398 पीपल। और Assam का जो सेक्स रेशियो है, सेक्स रेशियो मतलब पर थाउजेंड मेल में फीमेल कितना है, तो पर थाउजेंड मेल में 958 फीमेल है Assam पे। फिर है ओवरऑल लिटरेसी रेट, जो लिटरेसी रेट है साक्षरता, साक्षरता रेट Assam का है 72.19%। नॉर्थ ईस्ट के हिसाब से बहुत कम है। नॉर्थ ईस्ट का एक एक मतलब स्टेट का, जैसे मिजोरम पकड़ लीजिए, बहुत, मिजोरम मणिपुर तो बहुत हाई लेवल है, 98% ऐसा लेवल रहता है उन लोगों का। केरला से मतलब कंपटीशन चलता है। फिर है बर्थ रेट, बर्थ रेट है पर थाउजेंड में 22.4, डेथ रेट पर थाउजेंड में 7.2। मैटरनल मोर्टेलिटी रेट एमएमआर जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो 237 वो आता है, और ये it is the highest MMR, ये वाला जो है हाईएस्ट एमएमआर है पूरा भारत में से। Assam का जो एमएमआर है मैटरनल मोर्टेलिटी, जो मैटरनल मतलब मातृ लोगों का मतलब, अ, मर जाते हैं जो प्रसव के टाइम, तो सबसे हाईएस्ट रेट है Assam में इसका 237। पूरा इंडिया में जो नेशनल एमएमआर है वो है 130।
फिर infant mortality rate per thousand live birth में 44, ये डाटा 2016 का है। बाकी जितना भी डाटा है वो 2011 का डाटा है। BPL, BPL population below poverty line, उसके नीचे Assam का पॉपुलेशन है लगभग 1.1 करोड़, 3 करोड़ में से 1/3 पकड़ लीजिए बीपीएल। परसेंटेज में बोले तो 32%, ठीक है। फिर हम देखेंगे लिटरेसी को और मतलब तोड़ के, जैसे कि लिटरेसी 72.19% है ओवरऑल लिटरेसी, जिसमें मेल लिटरेसी है Assam में 77.85%, फीमेल लिटरेसी है 66.27%। फिर अर्बन लिटरेसी, अर्बन लिटरेसी है Assam में 88.47% और रूरल लिटरेसी है 69.34%। उसके बाद कुछ रैंक है Assam का इंपॉर्टेंट। टोटल पॉपुलेशन वाइज जो रैंक है वो है फोर्टीन्थ, पॉपुलेशन डेंसिटी वाइज है फिफ्टींथ और सेक्स रेशियो में है फिफ्टींथ, और एरिया वाइज Assam का रैंक है सेवनटीन्थ पूरा इंडिया में। बाकी सभी रैंक इंडिया में है, यहाँ पे सभी रैंक इंडिया के अंदर दिया हुआ है, सिर्फ ही सिर्फ Assam सेकंड पोजीशन है area wise in north east, ये वाला north east second position area में। फर्स्ट कौन है नॉर्थ ईस्ट में से सबसे बड़ा एरिया को किस स्टेट का है? अरुणाचल प्रदेश का। सेकंड है Assam का, ठीक है, याद रहेगा आप लोगों को। उसके बाद लिटरेसी रेट में ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन, मतलब बहुत ख़राब कह सकते हैं आप। उसके बाद की डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन, कुछ डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन जैसे टोटल पॉपुलेशन है तीन लाख बारह हज़ार, तीन करोड़ बारह लाख पाँच हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। इनमें से मतलब अगर मिलियन और बिलियन में लिखे तो thirty one point two million और बिलियन में लिखे तो point three one two billion, ठीक है। और मेल कितना प्रतिशत है? 51% मेल है, फीमेल है 49%। रूरल में रहते हैं 86% लोग और अर्बन में रहते हैं सिर्फ 14% लोग, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा Assam का लोग रूरल एरिया में से बिलोंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद एससी का पॉपुलेशन है seven point one five percent और एसटी का पॉपुलेशन है twelve point four five percent. S T मतलब शेड्यूल ट्राइब और एससी मतलब शेड्यूल कास्ट। फिर कुछ कैटेगरी देखते हैं जहाँ पे हाईएस्ट और लोएस्ट और लार्जर और स्मॉलर, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे एरिया, पहले एरिया, एरिया में से कौन सा मतलब डिस्ट्रिक्ट सबसे बड़ा है, एरिया में से कार्बी आंगलांग सबसे बड़ा है और सबसे छोटा है साउथ सालमारा मानकाचार। फिर लिटरेसी में Assam का कामरूप मेट्रो एक नंबर पे है और लिटरेसी सबसे ख़राब है धुबड़ी का। फिर पॉपुलेशन में नौगांव में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है और डिमा हासाओ में सबसे कम पॉपुलेशन है। फिर पॉपुलेशन डेंसिटी में कामरूप मेट्रो फर्स्ट पोजीशन में, डिमा हासाओ लास्ट पोजीशन में, मतलब सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी वो भी 44 पर स्क्वायर किलोमीटर। और कामरूप मेट्रो में three hundred, sorry, one thousand three hundred thirteen. याद रखिएगा, डाटा इंपॉर्टेंट है। सेक्स रेशियो में बाक्सा का पोजीशन सबसे अच्छा है, 974 फीमेल है यहाँ पे। और डिमा हसाओ में सबसे कम है, 932 फीमेल है पर थाउजेंड मेल के अकॉर्डिंग। फिर है ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट में धुबड़ी का मतलब सबसे हाईएस्ट परसेंटेज 24.44, इसलिए पॉपुलेशन ज़्यादा है इस यहाँ का। कोकराझार में 5.21%। फिर एसटी पॉपुलेशन में कार्बी आंगलोंग फर्स्ट पोजीशन, हाइलाकांदी सबसे नीचे। फिर एससी पॉपुलेशन में नोआगांव पहला स्थान और लास्ट में है डिमा हसाओ। अर्बन पॉपुलेशन में ये तो आखिर इजी है, आप लोगों को पता होगा, कामरूप मेट्रो ही होगा अर्बन पॉपुलेशन में। फिर बक्सा है सबसे कम और रूरल पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा रूरल लोग, रूरल पीपल है नौगांव पे। और कहाँ पे कम होंगे, कामरूप पे सबसे कम है रूरल पीपल। ठीक है, ये डाटा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर लीजिए, एग्जाम में पूछता रहता है। फिर हम देखते हैं कुछ की डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन, जैसे कि मतलब फॉरेस्ट को लेके, और इससे पहले और इंफॉर्मेशन जैसे डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन, कुछ सिटी जो मेजर सिटी है, पहला स्थान जो है वो गुवाहाटी का है। गुवाहाटी सिटी का पॉपुलेशन है nine lakh sixty eight thousand five forty nine और लिटरेसी है ninety one point two two percent. Silchar जो है उसका पॉपुलेशन है six lakh twenty eight thousand nine eighty five, यहाँ का लिटरेसी है ninety one point zero five percent. फिर है डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़ का पॉपुलेशन है one lakh fifty four thousand nineteen, यहाँ पे लिटरेसी है eighty nine point seven five percent. फिर है जोरहाट, जोरहाट को मैंने रेड क्यों किया, जोरहाट का एक बार लिटरेसी देखिए ninety one point one eight percent. उसके बाद नौगांव, मतलब जोरहाट गुवाहाटी के बाद दूसरा पोजीशन पे है। फिर है नौगांव, नौगांव ninety point eight two percent. फिर तिनसुकिया, तो ये सब स-, मतलब सातों सिटी है। ठीक है, अभी हम एरिया और इम्पोर्टेंट क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। जैसे Assam में फॉरेस्ट कितना है, तो फॉरेस्ट वाला क्लास अलग से होगा, लेकिन अभी मतलब फॉरेस्ट कितना कवर करता है Assam का Demography में। ये देखिए पीछे Assam का मैप है फॉरेस्ट वाला, तो फॉरेस्ट में से मतलब टोटल एरिया Assam में जितना एरिया है वो टोटल एरिया है seventy eight lakh forty three thousand eight hundred hectare. अगर हेक्टर में हम लोग ने कन्वर्ट कर लिया तो एक्चुअली एक है, एक square kilometre equal to hundred hectare. तो ठीक है, तो इनमें से मतलब फॉरेस्ट कवर है 23.6%।
और जो क्रॉप्ड है क्रॉप्ड है फिफ्टी टू परसेंट। तो सबसे ज़्यादा जो फॉरेस्ट कवर है वो है कार्बी आंगलोंग का और सबसे कम फॉरेस्ट कवर नलबाड़ी बोरपेटा का। और क्रॉप्ड एरिया में सबसे ज़्यादा कवर है नौगांव का और सबसे कम कम है कामरूप मेट्रो का। तो यहाँ पे हमारा आज का पहला कक्षा ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ कक्षा आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो ইণ্ডিয়া ই বুকৰ লগত জুড়ি থাকে থকাৰ কাৰণে আপোনালোকক বিশেষ কৰি ধন্যবাদ। আৰু এখন ক্লাছ লৈ জি টু জিঅ'গ্ৰাফীৰ আৰু এখন ক্লাছ লৈ মই আশা কৰি সোনকালেই আহি থাকিম। ভাৰত ইণ্ডিয়া বুকৰ লগত জড়িত থাকিবলৈ আকৌ ধন্যবাদ আপোনালোকক। জয় হিন্দ, জয় Bharat, God bless you all.